अस्लामुलेकूम, ऐसे लेस्टू रहा हूँ, आज हमने लक्षा नमर 20 में यूनेट नमर 10, पेंट नमर 40 प्लक्स 41 की यूरिंग करने है, तो सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि आज का जो हमारा यूनेट है, उसका जो हमारे पास टॉपिक है, वो है एड्जेक्टिव ठीक है, एड्जेक्टिव क्या होता है, पर सुसियार, क्वाल्टीज, ठीक है, अब क्वाल्टीज क्या होती है, मैं आपको बताती हूँ, आप फार एक्जेम्पल, जैसा के कुछ आपकी क्लास में स्टूडेंट लंबे होते हैं, और कुछ छोटे होते हैं, जो उनका लंबा होना है वो उनकी क्वालिटी है ठीक है और जो बचे छोटे हैं तो उनकी क्वालिटी किया है कि वो छोटे हैं क्वारिटेबर कुछ बचे आपकी क्लास मेंए बहुत जाधा शार्फ होते हैं कुछ बचे वह जादा इंदेलिजन्ट होते हैं कुछ बहुत स्वायद एक्सिलन्ट होते हैं तो वह उनकी क्वालिटी है यानि adjective है, तो आज आपना पेई no. 40 plus 41 रीट करते हैं, सबसे पहले हमारे पास है, is this girl sad, क्या ये girl sad है, चीक है, तो sad, इसकी जो adjective है, वो क्या है, sad, यानि ये गमजदा है, ठीक है, no, she is not sad, ये गमजदा नहीं है, she is happy, जी, इसमें अब adjective क्या है, happy होना, इसका, पुश होना, ठीक हमारे पास है, is this woman young, क्या ये जो woman है, वो young है, अब इधर इनका adjective है, वो क्या है, young, ठीक है, young जो है, वो इधर adjective है, no, she is not young, नहीं, ये young नहीं है, आपको पिक्चर में दिखाई दे रही है न, she is old, ये बुड़ी है, ये जो इनका बुड़ा होना है, ये adjective है, ठीक है, next हमारे पास है, is this girl ugly, जी, ugly, ये आपको देखें, girls जो ये जो girl है, वो आपको बदसूरत दिखाए दे रही है, ठीक है, और ये इसका जो बदसूरत होना है, यानि अगली, इसमें, क्या है, adjective है, no, she is not ugly, ये बदसूरत नहीं है, she is pretty, ये खूपसूरत है, ठीक है, is this girl ugly, no, she is not ugly, she is pretty, next term पढ़ेंगे, this is z, ये कौन है, जैद है, ठीक है, he is one ball, अब एक ball, जो है, ये जो एक है, ये इसमें क्या है, इसकी खुसूसियत है, यानि इसने limit बताई है, इसके पास एक ball है, ठीक है, and one banana, he is one ball, and one banana, next है, he has red shoes, अब ये जो इसके shoes है, उनका red होना है, यानि के वो सुर्ख रंग के जो है, सुर्ख रंग जो इनमें है, वो इसकी खुसूसियत है, वो इसमें adjective है, he has red t-shirt, अब इसने जो red t-shirt पहन रखी है, ठीक है, अब ये इसका जो color है, red, वो क्या है, adjective है, he has brown hair, अब यहाँ पर देखें, इसके जो बालों का color है, वो brown है, brown में बुरा, तो ये जो इसका बुरा होना, बालों का color जो बुरा है, वो क्या है, adjective है, he has yellow pen, इसकी जो इसने pen, pen रखी है, वो कौन सी है, yellow color की है, तो yellow इसमें क्या है, adjective है, ठीक है, this is sidra, ये कौन है, sidra है, she is a red boy cycle, ये देखें, इनके पास क्या है, red boy cycle है, जिक है, अब red इसमें क्या है, adjective है, she has blue track suit, ये जे देखें, इसने जो कपड़े पैने हुए है, जो track suit पैना हुआ है, वो इसका कौन से color का है, blue color का है, और blue इसमें क्या है, adjective है, she has long black hair, अब इसना जो नम्बे बाल है, ये इसके क्या है, adjective है, जो इसके क्या है, adjective है, she has long black hair, लंबा होना है आप बालों का adjective है, अब इस में इस लाइन में दो ada adjective है, एक तो इसके बाल black है, ठीक है, ब्लैक भी इसकी खसुसियत है, यानि quality है, तो वो भी adjective है, और लंबा, यानि long, वो भी adjective है The bicycle has two wheels, अब bicycle की quality क्या है, कि इसके दो wheels है, यानि इसके two tires है Next page क्या हम आ जाते हैं, Mr. Puram is an old man Mr. Puram जहें, वो क्या है, old woman है, sorry, man है Old man जो है, ये जो old होना है, इनका बुड़ा होना, वो इनमें क्या है, adjective है Amjad is a young boy, Amjad क्या है, young है, तो young इसमें क्या है, adjective Mr. Puram is an old man, Amjad is a young boy Next page, Zarina is a fat woman, जाते है, जरीना क्या है, healthy है, इनका ये जो healthy होना है, ये क्या है इनका adjective है Sabia is a thin woman, Sabia आपको कैसे दिखाए दे रही है, पतली, नहीं, इनका जो पतला होना है, वो adjective है Zarina is a fat woman, Sabia is a thin woman Yassir is black, आपको या से दिखाए दे रही है, वो black है, ठीक है, black इनका है, adjective है Inna is white, Inna white है, तो white इनका है, adjective है Afshan is sad, Afshan आपको sad दिखाए दे रही है, आप ये sad होना क्या है Adjective, sad, adjective है, Sarah is happy, Sarah आपको कुछ दिखाए दे रही है, तो ये जो कुछ होना है, यानि happy, तो ये adjective है Afshan is sad, Sarah is happy, the syrup is cold, syrup क्या होता है, one class, juice, ठीक है, juice को हम syrup कहते है, ठीक है और cold, इसका जो ठंडा होना है, वो इसकी खसुसियत, यानि quality है, ठीक है, adjective The tea is hot, अब tea गर्म है, ठीक है, तो जो इसका गर्म होना है, वो hot, यानि adjective है, quality है The syrup is cold, the tea is hot, एक दपा पे रिट करते है Is this girl sad? No, she is not sad, she is happy Is this woman young? No, she is not young, she is old Is this girl ugly? No, she is not ugly, she is pretty This is Zach, he has one ball and one banana He has red shoes, he has red t-shirt, he has brown hair, he has yellow pants This is Sidra, she has a red bicycle, she has blue track suit She has long black hair, she bicycle has two wheels Mr. Puram is an old man, Amjad is a young boy Zarina is a fat woman, Sabir is a thin woman Yassir is black, Hinna is white, Afshan is sad, Sarah is happy, the syrup is cold, the tea is hot जी, आज कहीं जो आपरा विकाम था, complete हुआ आपने इसको reading को त्यार करना है याद करना है, जो मुश्किल है पास है, उनके meaning याद करनी है और उसको underline करना है, अपना क्या रखेगा, अल्ला हाफिस करना है, जो मुश्किल हाद करना है